ये लाइट भी नहीं है, गर्मी भी काफ़ी तेज़ है। ओ hello guys, welcome back to our new video. Guys जैसे कि आपको पता है कि इससे पहले लाइन काफ़ी ज़्यादा कट रहा था और अभी भी लाइन नहीं है, जैसे कि आप यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड पर देख सकते हो। आज मैं आपको solar को इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ। जैसा कि आपको पहले वाले वीडियो पर मैंने आपको बताया था कि एक Solar Panel हमारे पास है और उसका अनबॉक्सिंग भी मैंने करके दिखा दिया था, लेकिन बैटरी नहीं होने की वजह से मैंने उसे कंटिन्यू नहीं किया। तो आज की वीडियो पर मैं इसे पूरा कंटिन्यू करने वाला हूँ। और मैंने जो बैटरी बनाई थी बारह वोल्ट एट नाइन एच की, उससे मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ। फुल्ली इस रूम पर पूरा टेस्टिंग चलने वाला है। तो वीडियो से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हो सकता है यूट्यूब पर फर्स्ट टाइम होगा कि इस वाले बैटरी से पूरा घर को चलाया जा सकता है या नहीं चलाया जा सकता है। चलो वीडियो को दोबारा से स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, यही वाला Solar Panel जो मैंने आपको अभी शुरू में बताया, मैंने तो वैसे इसे बॉक्स पहले ही कर लिया है, लेकिन आपको तुरंत यहाँ पर लाइव सिखाना भी है तो मैं इसे फिर से कर रहा हूँ ओपन। आप तो सामने यहाँ पर देख लो, अभी मैंने फिर से इसे Solar Panel को कर दिया है अनबॉक्स। और आप इस Solar Panel की जो क्वालिटी है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो साफ साफ। आपको देखो, मैंने अभी देखी था यूज नहीं किया, बस फर्स्ट वाले वीडियो पर मैंने जितना आपको टेस्टिंग दिखाया था उतना ही मैंने आपको इसे फिर से टेस्टिंग करके मैंने दिखाया है। अब मैं आपको सबसे पहले इसका वायरिंग थोड़ा बताता हूँ, क्योंकि वायरिंग काफ़ी लंबा जाएगा, क्योंकि इसे हमें लगाना है छत पे और छत से नीचे वायर नहीं आएगा, क्योंकि इसका जो वायर है वो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। ये देखो, इसका जो वायर है वो बस इतना ही हमें देखने को मिल जाता है, जो लगभग दो मीटर के करीब है। और हमारे छत का जो ऊपर से वायर आएगा वो लगभग चौबीस से पच्चीस फीट नीचे हमारा आने वाला है। तो क्या करेंगे, इसका जो वायर है इसे हम चेंज करेंगे और इसकी जगह पर हमें लगाना होगा मोटे वाले वायर को। तो चलो मैं पहले ले करके आता हूँ। तो भाई देखो, यहाँ पर मैं मोटे वाले वायर को तो लेकर के आ चुका हूँ, लेकिन देखो एक आपको प्रॉब्लम मैं बता देता हूँ। मैं वीडियो कल शूट कर रहा था कल रात को, लेकिन कल रात को लाइट नहीं रहने की वजह से मैं वीडियो को आज मॉर्निंग पर शूट कर रहा हूँ, जैसे को देख भी पा रहे हो। फिर भी आपके लिए वीडियो सब बनाई जा रही है, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। ये वाली जो वायर है ये हमारी इलेक्ट्रिसिटी पर यूज होती है, जैसे कि जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी पोल जो होती है उस वहाँ से कनेक्शन होते हुए डायरेक्ट हमारी जो बिजली का जो मीटर होता है वहाँ तक इस, इस वाले वायर का यूज किया जाता है। और उसी वाले वायर को मैं आज यूज करने वाला हूँ इस Solar Panel के साथ। तो सबसे पहले कैमरे को पास में लाते हैं और उसके बाद हमें Solar Panel और वायर को एक साथ कनेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको शुरू में बताया कि ये वाली जो वायर है Solar Panel की, ये काफ़ी छोटी है और हमारे छत से ये नीचे तक आ नहीं सकती है। वैसे आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको हमारे छत की पूरी वीडियो देखनी है जो मैंने रिकॉर्ड किया हुआ है, तो जल्दी हमारे ब्लॉग चैनल पर आने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन पर जाना, लिंक मिल जाएगा, या डायरेक्ट चैनल पर विजिट कर लो, वहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। राहुल ब्लॉग चैनल नाम का हमारे चैनल पर, ठीक है। तो चलो तुरंत से कनेक्शन कर।
आपको यहाँ स्टेप बाय स्टेप काम करना पड़ेगा, वरना ये काम नहीं करने वाला, मैं गारंटी से आपको बता सकता हूँ। तो क्या करेंगे, सबसे पहले जो इसका कवर है इसे हमें ओपन करना पड़ेगा। तो आप टेस्टर का यूज कर सकते हो या पेचकस का, आपके पास जो उपाय होगा आप उसका यूज कर सकते हो। ये Solar Panel ज़्यादा महंगा भी नहीं है, तो ये आप लोग थोड़ा समझ लेना।
तो ये देखो यहाँ पर मैंने इसे पूरा खोल दिया है। अब मैं थोड़ा सामने से आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या क्या मैकेनिज्म पहले लगा हुआ। यहाँ पर अगर वायर की बात करें तो देखो यहाँ पर सिंपल सा छोटा सा वायर लगा हुआ है, पतला वाला वायर है। और साथ ही हमारा Solar Panel पर क्या हुआ है तो देखो यहाँ पर हमारा दो इस तरीके के डायोड्स लगे हुए हैं जो कि छह एम्पियर के डायोड है। और इन दोनों वायर पर देखो पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ इस तरीके से सोल्डर किया गया है। और ये बीच वाला मुझे नहीं पता ये क्यों यहाँ पर किया हुआ है, सर ये ब्रिज रेक्टिफायर बनाने की कोशिश की गई है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये हमारा नेगेटिव साइड है, ये पॉजिटिव है, फिर नेगेटिव नेगेटिव साइड है, फिर ये पॉजिटिव है, यानी कि नेगेटिव वाला पॉइंट हमारा पॉजिटिव में नहीं आ सकता, पॉजिटिव वाला पॉइंट हमारा नेगेटिव पर नहीं आ सकता, इसलिए यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर का यूज किया गया है। अब यहाँ पर जिस जगह पर वायर हमारा यहाँ पर कनेक्ट है, इस वाले वायर को हम यहाँ से रिमूव कर देंगे और जो हमने वायर लिया है उस वाले वायर को डायरेक्ट यहाँ पर लगा देंगे।
तो भाई मैं तो छत पर आ चुका हूँ क्योंकि अब जो solar है वो हमें लगाना है। चलो छत पर चलते पहले और इसे इंस्टॉल करते, क्योंकि इंस्टॉल करने में थोड़ा टाइम तो लगे। चलो चलते हैं। गाइस देखो यहाँ पर तो मैंने Solar Panel को कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा दिया, वायर को मैंने यहाँ से पास किया है जो कि डायरेक्ट नीचे तक जाएगा। तो चलो नीचे से वायर को रूम के अंदर पर सेट भाइयों अब आप देख लो कि यहाँ पर जो solar वाली जो वायर है वो तो मैंने यहाँ पर निकाल लिया है, जो कि छत से आया हुआ अभी आपको मैंने दिखाया।
तो
और इस वाले वायर पर अब हमारा चार्जर कंट्रोल कनेक्ट होगा, साथ ही इस पर बैटरी भी कनेक्ट होगा। तो अभी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। और हाँ एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपको इसका पूरा सर्किट डायग्राम भी चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, साथ ही हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन पर भी देखने को मिल जाएगा। देखो वायर वही वाला है, वरना आप लोग सोचोगे कि इलेक्ट्रिसिटी का वायर होगा, नहीं, ये solar वाला वायर है जो मैंने ऊपर से नीचे लेकर के आया हूँ। चलो अब इस पर चार्जर कंट्रोलर फिट करते हैं। उसके लिए थोड़ा हमें जगह बनाना पड़ेगा क्योंकि खिड़की से यहाँ से तो वायर हमारा आएगा नहीं, तो साइड पर करते हैं वहाँ पर होल और उस जगह से वायर को हम निकाल लेते हैं अंदर के साइड। भाई लगभग दस मिनट के बाद यहाँ पर जो पूरा काम है वो मैंने कर लिया, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। ये देखो यहाँ से वायर को मैंने पास किया हुआ है, जो कि यहाँ से डायरेक्ट ये हमारा आ चुका है। अब यहाँ पर चार्जर कंट्रोलर को लगाना पड़ेगा और चार्जर कंट्रोलर को लगाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर एक लकड़ी की जरूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर देखो ये मैंने एक लकड़ी का प्लाई का छोटा सा पीस मैंने ले लिया है और ये मैंने सेम साइज का लिया हुआ है, थोड़ा सा बड़ा है, जिससे क्योंकि देखो यहाँ पर अगर हम लगा देते हैं हमारा चार्जर कंट्रोलर को तो बाय चांस कभी भी इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकता है, क्योंकि इन्वर्टर को हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। और मैं आपको यहाँ पर दो तरीके बताऊंगा बैटरी को चार्ज करने का, तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलो सबसे पहले क्या करते हैं, इसे दीवार पर लगा देते हैं और उसके बाद क्या करेंगे कि इस पर हम चार्जर कंट्रोलर को लगाने के बाद इसका कनेक्शन करेंगे।
अभी देखो ये तो हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा कनेक्शन समझना पड़ेगा। ये हमारी solar वाली वायर है, जैसा मैंने आपको शुरू में बता दिया है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले Solar Panel का जो वायर है उसे हमें यहाँ पर छील लेना पड़ेगा। मैं इसे यहाँ से छील ले रहा हूँ थोड़ा सा, जितना हमें ज़रूरत है उसके हिसाब से। ये देखो, और हाँ एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप चाहते हो कि Solar Panel को जब बरसात होती है तो उस टाइम पर अगर हम इसे कट ऑफ कर दें तो यहाँ पर आप एक एम सी बी लगा सकते हो, जो कि 10 से 20 एम्पियर का यूज करना वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। अभी देखो क्या करते हैं, देखो लाइन भी हमारा आ चुका है। अब इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल है, रेड वाला यहाँ पर पॉजिटिव पर कनेक्ट हो जाएगा और ब्लैक वाला इस जगह पर नेगेटिव पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसे करता हूँ और आपको भी साथ में दिखाता हूँ कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। आप लोग अच्छी तरह से देख सकते हो कि जैसे कि अगर आप कंट्रोल नहीं लगाते हो तो यहाँ पर कितना वोल्टेज देखने को मिलेगा, 20.1 वोल्ट, यानी कि ये अभी भी कम है क्योंकि धूप अभी बिल्कुल भी निकला हुआ नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पर 20 वोल्ट आपको देखने को मिल रहा है। सेकंड वाला हमारा लगता है बैटरी का कनेक्टर होता है, तो बैटरी तो मैं लगा सकता हूँ, लेकिन बैटरी के जो वायर है वो काफ़ी छोटा है। मैं आपको दिखाई देता हूँ फिर से, ये देखो ये वाले बैटरी को मुझे इस पर लगाना है, लेकिन इस वाले बैटरी के लिए भी वोल्टेज हमें सेट करना पड़ेगा क्योंकि इस पर निकलता है 12.6 वोल्ट और यहाँ पर हमारा 20 वोल्ट हमें आ रहा है, तो ये हमारा तो काम करेगा नहीं। तो इसे कंट्रोल करने के लिए आपको इसका यूज़र मैनुअल पढ़ना पड़ेगा। आप यूज़र मैनुअल मत पढ़ो, मैं आपको इसको शॉर्टकट में बता दूंगा। फर्स्ट टाइम पर अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें वोल्टेज शो होगा। इसे थोड़ी देर प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर जब ये ब्लिंकिंग करेगा तो मतलब समझ लो कि आप यहाँ से जो बैटरी की जो वोल्टेज होगी उसे आप यहाँ पर सेट कर पाओगे। तो मैक्सिमम इसका जो बैटरी का जो वोल्टेज होता है वो है लगभग यहाँ पर 15 वोल्ट। ये देखो लगभग 15 वोल्ट के करीब है और आप इसे अपना जितना चाहो सेट कर सकते हो। तो मेरी बैटरी यहाँ पर कितनी है, लगभग 12.6 वोल्ट का है ना, तो मैं यहाँ पर 13 वोल्ट पर लास्ट सेट कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा ज़्यादा होगा तो बैटरी अच्छी से तक में चार्ज हो जाएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट सेटिंग करते हैं। अब देखो यहाँ पर लोड के हिसाब से आपको यहाँ पर सेट करना पड़ेगा, जो आप आउटपुट लोड लोगे वो भी हमारा चार्जर कंट्रोलर से। तो इस जगह पर आप 12.6 वोल्ट आप आउटपुट ले सकते हो। जब बैटरी इतनी चार्ज हो जाएगी समझ लो बैटरी आपका कंफर्म हो जाएगा और अच्छी तरह से ये चार्ज होगा। तीसरे वाले को चेक करते हैं। यहाँ पर देखो ये है हमारा लोड आउटपुट करंट का, यानी कि आपको यहाँ पर सेट करना पड़ेगा कि आप लास्ट कितना आउटपुट वोल्टेज तक ले सकते हो, यानी बैटरी डिक्रीज का वोल्टेज आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर इसे रखा हूँ 10.7 पर, यहाँ पर मैं कर दे रहा हूँ।
और फिर आपको इसे प्रेस करोगे तो ये इंटर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा आता है यहाँ पर देखो 24 फोर आवर्स का यहाँ पर टाइमर दिख रहा है। आप यानी कि लोड को यहाँ से सेट कर सकते हो कि आपको यहाँ पर टोटल आउटपुट लोड कितना घंटा लेना है। तो यहाँ पर आप 24 घंटे भी रख सकते हो या अपने हिसाब से एक घंटे दो घंटे जो आपको सेट करना है उसके हिसाब से यहाँ पर आप रख पाओगे। अब चलो मैं नेक्स्ट सेटिंग आपको दिखाता हूँ। यह इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप कौन सी बैटरी चार्ज कर रहे हो वो आपको यहाँ से मेजरमेंट करना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पर बी वन देखते हो तो बी वन हमारा लिथियम बैटरी है, बी टू हमारा लीड एसिड बैटरी है और तीसरा तीसरा हमारा लिथियम आयन फॉस्फेट बैटरी है जो हमारी बड़ी वाली बैटरी होती है। तो मैंने यहाँ पर लीड एसिड बैटरी को लगाया हुआ है तो फर्स्ट वाले को ही हमें इसे सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब ये देखो, अब ये टोटल हमारा कनेक्शन सेलेक्ट हो चुका है और इस तरीके से आपको इसका पूरा सेटिंग भी करना होता है। बैटरी की बात करें, पहले मैं बैटरी आपको दिखा देता हूँ। इस जगह पर देखो यहाँ पर हमारा लगा हुआ है 12 वोल्ट और 9 एच वाली बैटरी जो मैंने आपको होममेड बना करके दिखाया है। साथ ही यहाँ पर हमारा लगा हुआ है एक इन्वर्टर जो हमारा थाउजेंड what का है और आप इसे काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स को यूज में ले सकते हो इसके थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पर देखो इसे मैंने एक एक्सटेंशन बोर्ड से कनेक्ट किया हुआ है जिससे मैं अभी आपको इसे टेस्ट करके दिखाऊंगा। फ़ोन भी यहाँ पर रखा हुआ है, मैं इसे भी आपको चार्ज करके दिखाने वाला हूँ। अब छोटी बैटरी है तो बैकअप शायद हमें ज़्यादा ना देखने को मिले तो वो आप लोग अभी देख लेना। अभी मैं आपको यहाँ चार्जर कंट्रोलर से भी फ़ोन को चार्ज करके दिखाऊंगा और साथ ही जो मैंने इन्वर्टर लगाया है उससे भी चार्ज करके दिखाने वाला हूँ। बैटरी हमारा 12.6 वोल्टेज है। अब चलो सबसे पहले क्या करते हैं, इन्वर्टर को भी चालू कर देते हैं यहाँ से। ये देखो इन्वर्टर को मैंने यहाँ पर चालू कर दिया है और यहाँ पर एक्सटेंशन बोर्ड की बात करें तो यहाँ पर देखो ये लाइन आ चुका है। वायर देखो यही वाला वायर है, एक्स्ट्रा वायर मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी यूज नहीं किया है। अब यहाँ पर सबसे पहले एलईडी को ग्लो करके देखते हैं। तो ये देखो लाइट की बात करें, लाइट काफ़ी अच्छी तरह से ग्लो कर रहा है। वोल्टेज की बात करें तो देख लो आप लोग, वोल्टेज में बार बार आपको दिखा दे रहा हूँ 11.9 वोल्टेज हमें यहाँ पर शो हो रहा है और ये धीरे धीरे डिक्रीज भी करेगा क्योंकि सनलाइट काफ़ी तेज तो नहीं है, मतलब नॉर्मल है क्योंकि क्लाउड भी आ रहा है तो आप वोल्टेज को यहाँ पर देख पाओगे। अब लाइट को करते हैं ऑफ। अब मैं आपको फ़ोन को चार्ज करके दिखाता हूँ, लेकिन इससे पहले यहाँ डायरेक्ट चार्ज करेंगे, उसके बाद मैं आपको एक्सटेंशन बोर्ड से चार्ज करके दिखाऊंगा। भाइयों मैंने यहाँ पर सोचा कि आपको सबसे पहले मैं रिंग लाइट को चेक करके दिखाता हूँ, जो कि ये वाला हमारा रिंग लाइट है और ये फाइव वोल्ट पर आसानी से काम कर जाता है। तो यहाँ पर इसे कनेक्ट करते हैं। अब कनेक्ट करने के साथ ही हमारा यहाँ पर देखो लाइट यहाँ पर ग्लो कर जाएगा। अब जैसे इसे प्रेस करते हैं तो ये देखो हमारा जो रिंग लाइट है वो काफ़ी अच्छी तरह से ग्लो कर रहा है। और वोल्टेज को भी देखना, वोल्टेज इसलिए मैं यहाँ पर कैमरे को सेट कर चुका हूँ। व्हाइट पर सेट करते हैं तो 12.1 वोल्ट हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट करते हैं इसे तो इस पर भी सेम वोल्टेज मिलेगा। और ये देखो अभी मैं इसे, रुको वायर थोड़ा लूज है ना, ये देखो काफ़ी अच्छी तरह से ये काम कर रहा है। अब चलो आप लोग वेट तो नहीं कर रहे होगे फ़ोन को चार्ज करते हुए, तो मैं आपको अब उसे भी चार्ज करके दिखा देता हूँ, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। ये देखो ये मैंने यहाँ पर लगा दिया है।
अभी देखो मैं आपको चार्ज करके दिखा दे रहा हूँ लाइव। ये देखो आप यहाँ पर देख सकते हो कि काफ़ी अच्छी तरह से ये चार्ज हो रहा है। और जैसे जैसे अगर धूप जो बढ़ेगा यानी सनलाइट जब क्लियर पड़ेगा solar पे, तो आप जब बैटरी को चार्ज करोगे तो काफ़ी अच्छी तरह से चार्ज होगा। अब काफ़ी लोग ये बोलेंगे भाई ये हमारा कितना एम्पियर आउटपुट देता है, तो यहाँ पर हमें एक एम्पियर आउटपुट देखने को मिल जाएगा, दो एम्पियर नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर ये चार्जर नहीं है, बस एक्स्ट्रा पर ये लगा हुआ है जिससे आप आसानी से फ़ोन को चार्ज कर पाओगे। मैं फिर से आपको दिखाता हूँ, ये देखो काफ़ी अच्छी तरह से ये काम कर रहा है। अब चलो इसे चार्जर के थ्रू कनेक्ट करके देखते हो। देखो अभी तक मैंने इन्वर्टर को बंद नहीं किया, लगातार ये चल रहा है, क्योंकि अगर मैं नीचे करूँ कैमरे को तो मैं आपको यहाँ पर दिखा पाऊंगा। ये देखो अभी भी यहाँ पर हमारा कनेक्ट है। अब यहाँ पर क्या करते हैं, चार्जर को इस पर लगा देते हैं कनेक्ट करते हुए। अब यहाँ पर मैं आपको चार्ज करके दिखाता हूँ। ये मैंने लगाया, ये देखो अब यह अच्छी तरह से ये चार्ज हो रहा है। और वोल्टेज की बात करें तो वोल्टेज को भी मैं दिखा रहा हूँ, ये देखो वोल्टेज अभी भी 12.1 वोल्टेज है और सनलाइट काफ़ी कम है। मैं आपको सनलाइट तो नहीं दिखा पा रहा हूँ, लेकिन आप लोग समझ सकते हो कि बरसात का सीज़न है तो आपको यहाँ पर पता नहीं चलेगा। अब चलो इसी में हम क्या करते हैं, लाइट्स को भी ऑन करके देखते हैं कि क्या इस पर करने में वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा डाउन होता है क्या। ये मैंने लाइट को भी ऑन कर दिया, अब वोल्टेज को देखते हैं। ये देखो अभी की जो वोल्टेज है वो है 11.5 वोल्ट, जो कि काफ़ी अच्छा है हमारे लिए। अगर आप बैटरी को सिर्फ चार्ज करते हो और अपने स्मार्टफोन को चार्ज करोगे तो मैं गारंटी से आपको बता सकता हूँ कि आप आसानी से फ़ोन को इजीली से पूरी तरह से फुल चार्ज कर पाओगे। अब आप बोलोगे भाई आप तो बोल रहे थे शुरू में कि आप बड़े-बड़े सामानों को चेक करके दिखाओगे इस वाले बैटरी से, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस वाले बैटरी से आप बड़े-बड़े प्रोजेक्ट, बड़े-बड़े सामान जो होते हैं, पंखे होते हैं, टीवी होते हैं, वो सबको आप इससे नहीं चला सकते हो। ये बस छोटे-छोटे जो सामान होते हैं उससे आप इसे ऑपरेट कर पाओगे। आप फ़ोन को चार्ज कर सकते हो, आपके घर पर इमरजेंसी लाइट है तो उसे चार्ज कर सकते हो, एलईडी बल्ब्स को जला सकते हो, और इससे ज़्यादा अगर आप सोचोगे तो वो नहीं होगा। अब चलो मैं एक ये काम कर सकता हूँ, मैं आपको यहाँ पर 100 वाट का जो बल्ब होता है उसे मैं एक बार आपको ग्लो करके दिखा सकता हूँ। यह है हमारा 100 वाट का बल्ब, और मैं गारंटी से तो ये बता सकता हूँ कि ये ग्लो नहीं करेगा, क्योंकि जब ये 9 वाट का बल्ब जला रहा है तो ये 100 वाट का नहीं जलाएगा। ये मैं कट कर दे रहा हूँ क्योंकि लोड नहीं पड़ना चाहिए। अभी देखो मैं इसे अब कनेक्ट कर रहा हूँ, अब देते हैं स्विच को ऑन। तो यहाँ पर आपने एक साउंड सुना है, वो साउंड क्या है कि इन्वर्टर जो हमारा है वो ट्रिक आउट कर दे रहा है, यानी कि जब हम इसे लोड दे रहे हैं तो ये ऑटोमेटिक ऑफ कर दे रहा है। मैं फिर से आपको चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो मैं चला रहा हूँ, इसे ऑन कर रहा हूँ,
ये देखो ये तुरंत से बंद हो जा रहा है और ये देखो ऑटोमेटिक फिर से चालू होगा। तो आप समझ सकते हो अगर बड़ी वाली बैटरी लगाओगे तो 100% मैं बता सकता हूँ कि आप उससे कोई भी सामान को आसानी से चला पाओगे, 100 वाट का बल्ब भी चलेगा। और अगर आपको अभी भी भरोसा नहीं है तो मैं आपको अभी एंड स्क्रीन पर एक वीडियो शो करा दूंगा जिसके थ्रू आप पता कर सकते हो कि इस वाले इन्वर्टर से कितना लोड आप इस पर चला सकते हो। तो वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ जल्दी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।